Hello everyone, Aligarh Muslim University 2024-25 session के application form finally available हो चुके हैं। तो आप देख सकते हैं मैं ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुका हूं www.amucontrollerexam.com पे। इस वीडियो में आपको कंप्लीट डिटेल में बताएंगे कि application form की लास्ट डेट क्या होने वाली है सारे कोर्सेज की, 11th entrance, BTech entrance, BSc entrance, BA, BCom, MBA, BA BEd और बीएड, जितने भी कोर्सेज हैं सारे कोर्सेज की application form की लास्ट डेट क्या है, कब से शुरू हो रहा है, लेट फीस के साथ लास्ट डेट क्या है और आपके application form की फीस क्या है, इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे वन बाई वन। तो सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और वीडियो को भी लाइक कर लें। स्टूडेंट, अभी बहुत कुछ अपडेट आ चुका है, यानी कि application form का पूरा अपडेट आ चुका है और बहुत कुछ अपडेट आना बाकी भी है, वो भी इसी वीडियो में आपको मिल जाएगा देखने को। और क्या-क्या नए चेंजेज हुए हैं वो भी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सारे लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और वीडियो को भी लाइक कर लें। सबसे पहले application form की अगर हम बात करें तो आपको पता होगा कि मैंने एक अभी वीडियो बनाया था, दो तीन दिन पहले की बात है। आप यहाँ पे देख सकते हैं four days ago application form 2024 releasing very soon. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ऑथेंटिक डिटेल दी जाती है, कोई भी इधर उधर की बात नहीं की जाती है बाकी चैनल्स की तरह, ठीक है। तो आप देख सकते हैं मैंने बोला था कि 20 मार्च के पहले ही आपके application form अवेलेबल हो जाएंगे और आज 18 मार्च है, application form finally available हो चुके हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूं कि application form की लास्ट डेट क्या होने वाली है सारे कोर्सेज की, और उसके बाद आपको यह भी बताने वाले हैं कि और क्या-क्या अपडेट आना बाकी है, उसके बारे में हम लोगों को थोड़ा सा वेट करना होगा। ओके, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं application form कब से स्टार्ट हो रहे हैं और लास्ट डेट क्या होने वाली है। बीएससी का आप देख सकते हैं कि 17 मार्च से स्टार्ट हो रहा है और 12 अप्रैल लास्ट डेट है और 19 अप्रैल, 19 अप्रैल विथ लेट फीस के साथ है। फॉर्म फीस की अगर हम बात करें तो सात सौ रुपए है। बाकी और कोर्सेज का आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इसी तरीके से बीए की अगर हम बात करें तो इसके भी फॉर्म फीस सात सौ रुपए है और सत्रह मार्च से application form स्टार्ट हो रहा है, बारह अप्रैल लास्ट डेट है और उन्नीस अप्रैल विथ लेट फीस के साथ है। इसी तरीके से और भी कोर्सेज का डिस्कस करते हैं। बीकॉम का, बीकॉम का फॉर्म फीस आठ सौ रुपए है, सत्रह मार्च से application form स्टार्ट हो रहे हैं और बारह अप्रैल लास्ट डेट है application form फिल करने की और उन्नीस अप्रैल है विथ लेट फीस के साथ। लेकिन मैं सारे लोगों से यही कहूंगा कि आप लोग ले लास्ट डेट के पहले ही application form फिल कर लें, लास्ट डेट तक जाने की जरूरत ही नहीं है, यानी कि बारह अप्रैल के पहले ही आप लोग application form फिल कर लें। इसी तरीके से बीबीए का भी आप, आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। बीटेक की अगर हम बात करें तो बीटेक का आप देख सकते हैं कि बीटेक की application form फीस एक हजार रुपए है और फॉर्म ओपनिंग डेट यानी कि कब से शुरू हो रहा है आप यहाँ पे देख सकते हैं उन्नीस मार्च से स्टार्ट हो रहा है, चौदह अप्रैल लास्ट डेट है और इक्कीस अप्रैल विथ लेट फीस के साथ है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं बीटेक में एक नया चेंज आपको देखने को मिलेगा। बीटेक वीएलएसआई एक नई ब्रांच ऐड हुई है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। पहले अभी तक लास्ट ईयर तक दस ब्रांच थे, अब ग्यारह ब्रांच हो चुके हैं। तो वन बाई वन एक एक कोर्स पे आपको एक डेडिकेटेड वीडियो मिल जाएगी। लाइक बीटेक हो गया, इलेवंथ एंट्रेंस हो गया, बीएससी BSc nursing paramedical, MBA, BA BEd और इन सारे कोर्सेज पे आपको एक एक डेडिकेटेड वीडियो मिल जाएगी अलग से कि उनका सिलेबस क्या है, लेटेस्ट सिलेबस क्या है और application form की लास्ट डेट क्या होगी वन बाई वन, और आपको प्रिपरेशन कैसे करनी है, एक एक कोर्स पे डेडिकेटेड वीडियो मिल जाएगी। ओके, और भी कोर्सेज की अगर हम बात करें तो बीई का आप देख सकते हैं, आप यहाँ पे 21 मार्च से स्टार्ट हो रहा है, 16 अप्रैल लास्ट डेट है और 23 अप्रैल सोलह अप्रैल लास्ट डेट है और 23 अप्रैल विथ लेट फीस के साथ है। इसी तरीके से एमटेक का भी आप देख सकते हैं 21 मार्च को स्टार्ट हो रहा है और 16 अप्रैल लास्ट डेट है, 23 अप्रैल विथ लेट फीस के साथ है। और आगे बढ़ते हैं और कोर्सेज का डिस्कस करते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं बीए का पहले ही मैं बता चुका हूँ कि 17 मार्च से स्टार्ट हो रहा है और 12 अप्रैल को लास्ट डेट है और 19 अप्रैल को विथ लेट फीस के साथ है। बीए एलएलबी का 19 मार्च से स्टार्ट हो रहा है और 14 अप्रैल को लास्ट डेट है और 21 अप्रैल आप यहाँ पे देख सकते हैं ला, ला, लास्ट डेट है with without with late fees. Okay, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद फॉर्म फीस की अगर हम बात करें तो बीटेक का जो फॉर्म फीस है वो एक हजार रुपये है, बीए एलएलबी का भी फॉर्म फीस एक हजार रुपये है। इसी तरीके से और बात करते हैं बीएससी ऑनर्स का। बीएससी ऑनर्स का आप देख सकते हैं यहाँ पे आठ सौ रुपये फॉर्म फीस है, सत्रह मार्च से स्टार्ट हो रहा है, बारह अप्रैल लास्ट डेट है और उन्नीस अप्रैल, उन्नीस अप्रैल विथ लेट फीस के साथ है। ओके, एमबीए का अगर हम बात करें तो एमबीए का आप देख सकते हैं फॉर्म फीस एक हजार रुपये है और उसके बाद इक्कीस, इक्कीस मार्च से स्टार्ट हो रहा है application form और 16 अप्रैल लास्ट डेट है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, और 23 अप्रैल विथ लेट फीस के साथ है। और भी कोर्सेज का आप देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं स्पेशली इलेवेंथ एंट्रेंस की। बाकी और कोर्सेज का आप यहाँ पे देख सकते हैं। बीएससी ऑनर्स का मैंने बता दिया, ठीक है, बीए का भी मैंने बता दिया, बीएड का आप देख सकते हैं, बीएड का इक्कीस मार्च से स्टार्ट हो रहा है, सोलह अप्रैल लास्ट डेट है और तेईस अप्रैल विथ लेट फीस के साथ है। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं स्पेशली इलेवेंथ एंट्रेंस की। इलेवेंथ एंट्रेंस का आप देख सकते हैं फॉर्म फीस नौ सौ रुपए है और यहाँ पे आप देख सकते हैं उन्नीस मार्च से application form फिल करना स्टार्ट हो जाएगा और 14 अप्रैल लास्ट डेट है, विथ लेट फीस 21 अप्रैल है। ये इलेवेंथ एंट्रेंस के जितने भी स्ट्रीम है सारे स्ट्रीम के लिए यही है। ओके, अब बात कर लेते हैं कि क्या-क्या अपडेट आ चुका है और क्या-क्या अपडेट आना बाकी है। तो सबसे पहले आपको मैं बताने वाला हूं कि इलेवेंथ एंट्रेंस में एक नया अपडेट देखने को मिलेगा कि इंग्लिश सब्जेक्ट सिलेबस में ऐड हो चुका है। पहले इंग्लिश नहीं था, पहले 10 नंबर की जीके थी, अब 5 नंबर का जीके है और 5 नंबर का इंग्लिश है। तो आपको एक डेडिकेटेड वीडियो उस पर भी मिल जाएगी कि किस तरीके से आपको प्रिपरेशन करनी होगी लेटेस्ट सिलेबस के हिसाब से। बीटेक के अंदर आपको एक नया चेंजेस देखने को मिला है, बीटेक इन वीएलएसआई, ये नया चेंजेस देखने को मिला है। तो बीटेक पे भी एक, एक आपको डेडिकेटेड वीडियो मिल जाएगी। ओके, और हम अब बात कर लेते हैं कि क्या-क्या अपडेट आ चुके हैं, ये मैंने आपको बता दिया। अपडेट क्या आना बाकी है वो ये है, summary of course of study with their test schedule will be announce separately, यानी कि आपके एंट्रेंस एग्जाम की डेट अभी डिक्लेयर नहीं हुई है, एंट्रेंस एग्जाम की डेट आपकी अलग से नोटिफाई की जाएगी। तो एंट्रेंस एग्जाम की डेट क्या होने वाली है इसके बारे में आपको इसी चैनल पे मिल जाएगा जैसे ही अपडेट आएगा। और मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि जहां तक मुझे लग रहा है कि अब आपके जो एंट्रेंस एग्जाम होने के चांसेस है इलेवेंथ एंट्रेंस, बीटेक एंट्रेंस, ये 15 मई के बाद ही होने के चांस है। मे बी ये जून में भी जा सकते हैं, जून के फर्स्ट वीक में जा सकते हैं, लेकिन हम लोग को इतना आइडियली नहीं लेकर के जाना है। हम लोग को ये मान करके चलना है कि 15 मई के बाद ही एंट्रेंस एग्जाम होने के चांस है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। और क्या अपडेट आना बाकी है उसके बारे में हम लोग को थोड़ा सा अपडेट कर, थोड़ा सा वेट करना होगा। वो ये है सिलेबस ऑफ एडमिशन टेस्ट 2023-24। आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी जो सिलेबस है 2023 का ही दिखा रहा है। तो जैसे ही सिलेबस अपडेट हो जाएगा इसके बारे में भी आपको एक डेडिकेटेड वीडियो मिल जाएगी सिलेबस पे, और इलेवेंथ एंट्रेंस पे, बीटेक एंट्रेंस पे, इन सब पे वन बाई वन एक एक वीडियो आपको मिल जाएगी। तो आप देख सकते हैं कि अभी तक अपडेट क्या आ चुका है, application form फिल करने की लास्ट डेट आ चुकी है, सिलेबस अभी अपडेट होकर के नहीं आया है, चेंजेस क्या है गाइड में वो आपको देखने को मिल जाएगा। जब गाइड टू आप एडमिशन ओपन करेंगे तो आपको क्या करना होगा, इंडिविजुअली आपको जाना होगा, जिस कोर्स के बारे में भी आप डिटेल में जानना चाहते हैं उसके बारे में आपको जाना जाना होगा, उस, उस कोर्स के स्पेसिफिक कोर्स में जाना होगा। तो बीटेक में मैंने आपको बता दिया एक नई ब्रांच ऐड हुई है। इसी तरीके से इलेवंथ एंट्रेंस में एक नया चेंज देखने को मिला है कि इंग्लिश पांच नंबर का ऐड हो चुका है और जीके पांच नंबर कम हो चुका है। पहले जीके दस नंबर की आती थी, अब जीके पांच नंबर की आएगी और इंग्लिश पांच नंबर की आएगी। ठीक है, तो ओके स्टूडेंट्स, अब आपको अगर जो भी स्टूडेंट तैयारी करना चाहते हैं इलेवंथ एंट्रेंस की, बीटेक एंट्रेंस की, या फिर बीएससी एंट्रेंस की, एमबीए, बीटेक एंट्रेंस, जितने भी कोर्सेज हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे कौन कौन से कोर्सेज की प्रिपरेशन यहाँ पे होती है ऑफलाइन मोड में। इलेवेंथ एंट्रेंस है, बीटेक एंट्रेंस है, बीएससी एंट्रेंस है, बीएससी नर्सिंग पैरामेडिकल है, एमबीए है, बीएड एंट्रेंस है, बीए बीएड भी है, और बीए बीएड तो लास्ट ईयर ही इंट्रोड्यूस हुआ है और पहले ही साल हम लोगों ने सिलेक्शन दे दिया है। उसके बाद बीए एंट्रेंस है, नाइन्थ और सिक्स्थ एंट्रेंस भी है। आपको क्या करना है, जितने भी लोग ऑफलाइन कोचिंग ज्वाइन करना चाहते हैं उन लोगों को कॉल करना है 9634775736 पे। कोचिंग का एड्रेस आप यहाँ पे देख सकते हैं, SCI near Bombay Mercantile Bank, Dodhpur, Aligarh. तो ठीक है स्टूडेंट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ में, और एक एक डेडिकेटेड वीडियो सारे कोर्सेज पे आपको मिल जाएगी। Okay, thank you.